2009 में सोनेलाल के दिवंगत होने के बाद दल दो हिस्सों में बट गया, अपना दल और अपना दल कमेरावादी में। एक की कमान डॉक्टर पटेल की पत्नी कृष्णा पटेल और बड़ी बेटी pallavipatel के हाथों में है, तो दूसरे की कमांडर केंद्रीय मंत्री anupriya patel और उनके पति आशीष पटेल हैं। दोनों बेटियां दिलो जान से विरासत की जंग लड़ रही हैं। आपको बता दें, इसी कड़ी में दोनों की निगाह फूलपुर सीट पर बनी हुई है। अपना दल के संस्थापक डॉक्टर सोनेलाल पटेल की कर्मस्थली रही है। वहीं उन्नीस सौ पंचानवे में गठित पार्टी को खड़ा करने में बड़े सहयोगी यहां से मिले। वहीं पीवी टंडन पार्क के कार्यकर्ताओं से पुलिसिया टकराव और फिर लाठी चार्ज के बाद हाथ पांव भी टूटे, लेकिन सोनेलाल ने हार नहीं मानी और चुनावी राजनीति का पहला कदम भी फूलपुर सीट से आगे बढ़ाया। हारे मगर मन से नहीं, लड़े और फिर आगे बढ़ते लड़ते चले गए। जीत का स्वाद चखने के लिए भारतीय जनता पार्टी के साथ समझौता भी किया, मगर जीत का हार नसीब नहीं हो सका। हालांकि फूलपुर सीट से भाजपा की सांसद केशरी देवी पटेल हैं और पार्टी ने ऐसा दावा नहीं किया है कि यह सीट अपने सहयोगी दल यानी अपना दल सोनेलाल को देने वाली है। फिर भी टिकट घोषणा होने तक राजनीतिक संभावनाओं की उम्मीद कोई नहीं छोड़ रहा। आपको बता दें, फूलपुर सीट इतनी महत्वपूर्ण क्यों है। आपको बताएं, पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, फिर राम मनोहर लोहिया, फिर काशीराम और डॉक्टर सोनेलाल पटेल जैसे राजनीतिज्ञों ने यहां की कर्मस्थली होने की वजह से फूलपुर सीट हमेशा सुर्खियां बटोरती रही है। मौजूदा समय में यहां सांसद रही भाजपा की केशरी देवी पटेल हैं। वहीं दो हज़ार उन्नीस में सपा गठबंधन के प्रत्याशी पंधारी यादव को भी उन्होंने बड़े अंतर से हराया था। आपको बताएं, राजनीतिक समीकरणों की बात करें तो दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव में गठबंधन के साथ मिलकर तेरह सीटें जीतने वाले अपना दल ने इस बार भाजपा नेतृत्व से यूपी में तीन लोकसभा सीटें मांगी थी। हालांकि उन्हें दो ही सीटें मिली। इनमें से अभी रॉबर्ट्सगंज और मिर्जापुर सीटें सोनेलाल की पार्टी अपना दल को मिली। वहीं मिर्जापुर से खुद अपना दल की अध्यक्ष anupriya patel सांसद हैं, तो रॉबर्ट्सगंज से पकौड़ी लाल कोल पीछे चुनाव जीते थे। ऐसे में अब anupriya patel के समर्थक चाहते हैं कि उनको दिल्ली में कोई मंत्री पद मिले, जिसके जद्दोजहद में उनके समर्थक और anupriya patel भी लगती हुई नजर आ रही हैं। आपको बता दें, अपना दल संस्थापक डॉक्टर सोनेलाल पटेल फूलपुर से लगातार पांच बार चुनाव लड़े थे, लेकिन एक बार भी जीत नहीं पाए। लेकिन anupriya patel ने ये कारनामा करके दिखाया। आपको बता दें, राजनीतिक हैसियत उन्होंने अपनी बना ली और वहीं विधायकों की संख्या की दृष्टि से उनकी पार्टी प्रदेश की तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बन चुकी है। अपनी बढ़ती ताकत और विस्तार के बीच पिता की विरासत पर anupriya patel की नजर है। वह फूलपुर सीट भी गठबंधन के खाते में चाहती हैं। वहीं चुनावी रणनीतिकारों का मानना है कि सीट शेयरिंग के फॉर्मूले के तहत अपना दल को दो ही सीट मिली है, इसलिए मिर्जापुर और रॉबर्ट्सगंज में से कोई एक सीट छोड़नी पड़ सकती है। anupriya patel मिर्जापुर में बनी बनाई जमीन छोड़कर खुद को नया ठिकाना खोजेंगी, ऐसे आसार तो दिखाई नहीं दे रहे। लिहाजा ऐसा कोई अवसर मिलने पर रॉबर्ट्सगंज छोड़ना ही विकल्प रह जाता है, तो इसके बदले में वह फूलपुर सीट चाहती हैं। इसके अलावा वह पांचों विधानसभा सीटों पर कोई कार्यकर्ताओं ने मशक्कत भी खूब की है। वहीं फूलपुर पर नजर सपा के विधायक pallavipatel की भी है। वह बीते विधानसभा चुनाव में कौशाम्बी और सिराथू सीट से डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य को हरा चुकी हैं। वह चाहती हैं कि फूलपुर से इंडिया गठबंधन के साथ खुद या वो रहे या उनकी मां कृष्णा पटेल को उतारा जाए। इसके लिए वह दावेदारी भी कर चुकी हैं। बीते दिनों में राज्यसभा चुनाव के दौरान उनकी नाराजगी के पीछे यही कयास लगाए जा रहे थे कि वह राज्यसभा का टिकट अपनी मां के लिए चाहती हैं, लेकिन सपा इसके लिए राजी नहीं हुई। अब उनकी नाराजगी को दूर करने के लिए सपा ने उन्हें पटेल बाहुल्य इस सीट पर मौका दे सकती है। वैसे 2019 में लोकसभा के चुनाव में पल्लवी के पति पंकज निरंजन कांग्रेस के टिकट पर फूलपुर से चुनाव लड़े थे, तब वह सिर्फ बत्तीस हजार सात सौ इकसठ मत उन्होंने हासिल किया था। अब ऐसे में pallavipatel जिस तरीके से anupriya patel के साथ फूलपुर सीट के साथ जद्दोजहद करते हुए नजर आ रही हैं, ऐसे में माना जा सकता है कि दोनों बहनों में कांटे की टक्कर देखने को मिल सकती है।